हलो आपरिबन वेलकम टू माई चैनल तो आज हम लोग स्वालब करेंगे वक्षिट फोर के कोस्टन्स को और यहां पर कहता है फाइंड दी डिफरेंस बिट्वीन तुम लोग को डिफरेंस निकालना है और इसके पहले के जो वक्षिट हैं उसका वीडियो लिंक आपको मिल ज लेते हैं hours और दूसरे जगह not क्र लेते हैं मोग मिनाट ओके अब यहां पर देखिये ज्यादा समय कोन सा है 5 और 30 कि फौर आस्थरी मिनट कि 5 फिफिटी मिनट तो हमारा यह हमारा समय जैदा है ओके तो हम क्या करेंग गाना जो हमारा जैदा है उसको पहले नोट करेंगे त तो हम यहां पर पहले नोट करते हैं 5 hours ओके और यह हमारा है कितना 50 minutes ठीक है इसके बाद हम नीचे लिखेंगे जो हमारा समय जिसका value कम है तो यह हमारा है 4 hours and 30 minutes बिल्कुल ऐसे करना है और यहां पर हमको minus sign put कर लेना है अब क्या करेंगे एक line draw कर लेंगे और हम यहां पर अपन answer लिखने वाले हैं तो जब भी हम लोग subtraction करेंगे तो हम लोग right side से subtraction करेंगे तो पहले हम लोग minute में जो है न उसका हम लोग difference निकालने वाले हैं तो minute में आप यहां पर देख लिजिए हमारा कितना है 50 में हमला 30 चला जाएगा तो क्या बच जाएगा तो 50 minutes में 30 minutes को minus कर द आरा जाता है तो यह तो बहुत है simple था हमने इसको बड़े आसानी से कर लिया चलिए हम लोग next question number B को solve करते हैं तो यह हमारे पास B नमर के question है 7 hours 45 minutes and 9 hours 50 minutes तो हम पहले किसको note करेंगे हम पहले यह note करने वाले 9 hours 50 minutes यह हमारा जैदा है तो हम पहले यहां पर 9 लेखेंगे और य देखिए हमारे पास दूसरा क्या है 7 hours 45 minutes तो हम यहां पर लिखेंगे 7 hours and 45 minutes अब देखिए हमको सब्टेट करना है तो यहां minus sign put कर लेंगे और हमको अब क्या करना पड़ेगा 50 minutes में 45 minutes को minus करना पड़ेगा तो हमारे पास यहां पे कितना आ जाएगा 5 minutes आ जाएगा ओके और देखिए 9 hours में 7 hours हमारा चला जाता है तो क्या बच जागा यह 2 hours हमारे पास यहां पर बच जाएगा तो यह भी हमारा बहुत ही simple था इसमें हम लोगों को बोरो करना नहीं पड़ा ओके अगले question में देखिए बोरो करना पड़ सकता है क्या तो देखिए C number पर हम पहले किसको नोट करेंगी यह हमारे यहां पर 3 hours and 35 minutes है और दुसरा हमारे पास है 6 hours and 15 minutes तो आपको देखना है hours में ठीक है यहां पर 3 hours है यहां पर 6 hours है तो यह value हमारा जैदा है ओके तो इसलिए हम क्या करेंगा नहीं इसको पहले नोट करने वाले तो हम यहां पर नोट करेंगे 6 hours और य आप देखिए अब देखी हमारे दूसरा है यह हमारा है 3 hours and 35 minutes ऑके त्प्टेक्ट करना तो अब देखिए 15 minutes है यह 35 minutes है तो अब यहां पर सब्टेक्ट नहीं कर सकते हाँ ना यह हमारा value कर यह जैदा है तो इसके लिए हम क्या करेंगे ना यहां से बोंडर करेंगे तो यहा यहां पर 5 बचेगा जब 1 आर यहां पर हमारे पास आ जाएगा तो यह देखिए यह हमारा आर्स में है न हम इसको बोरो कर रहे हैं कितना बोरो कर रहे हैं 1 आर तो 1 आर का मतलब क्या होता है न 60 60 Minutes, 60 Minutes होता है, तो आप देखे लेजिए, यहाँ पे आपका कितना है, 15 Minutes, तो यह 16 Minutes और यह 15 Minutes को आपको add कर देना पड़ेगा, तो यह 15 Minutes आपक कट जायेगा, और 60 और 15 आपका add होके कितना हो जाएगा, यहाँ पे हो जागा, 75 ठीक है तो 75 minutes हो जाता है यहां से आपने 1 hour को बोरो किया है तो 1 hour is equal to कितना होता है 60 minutes इसलिए हम यहां पे 60 add कर लिए है चुकि यह minute में है अब 75 में हम 35 को minus कर लें तो हमारे पास क्या answer आ जागा यह देखिए यहां पे हमारे पास आ जाता है 40 minutes ठीक है तो 40 minutes तो हमारा आ गया अब hours में हम देख ले तो यह हमारे पास 6 था लेकिन 1 hour को हमनों यहां पे बोरो कर लिया तो हमारे पास कितना बज़ गया 5 hours तो 5 hours minus 2 3 hours तो हमारे पास क्या आ गया यहां पे 2 hours तो 2 hours 40 minutes हम लोगों का बन जाता है answer तो इस तरह से हम लोग यहाँ पर solve कर लिए इसको तो next हमारे पास D number का question यहाँ पर देखिए यह हमारे पास है 5 hours and 45 minutes और यह है 7 hours and 20 minutes तो हमारा यह value जैदा बड़ा है क्यों? चुकि यहाँ पर 7 hours हमारा दिया गिया है तो हम पहले इसको note करेंगे 7 hours and 20 minutes ठीक है अब हम नीचे लिखेंगे 5 hours and 45 minutes हम लोग को subtract करना है तो यहाँ पर minus sign put कर लेते हैं अब देखिए हमारे पास क्या होगा? यह 20 minutes है और यहाँ पर कितना है? 45 minutes है क्या हमारा यह हो सकता है? माइनस नहीं हो सकता है तो हम क्या करेंगे यहाँ से बोरो करेंगे तो जब बोरो करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास 6 hours बचेगा और 1 hour हमारा बोरो हो रहा है हम लोग यहाँ पर 1 hour बोरो किये हैं तो 1 hour is equal to क्या हो गया? 60 minutes हो गये तो हम यहाँ पर 60 minutes को add कर लेंगे तो जैसे हम 60 minute को add करेंगे तो यहां पर 20 और 60 हमारा क्या हो जाएगा 80 minutes हो जाएगा ठीक है तो 80 minutes में हम क्या करेंगे हम पर 45 को minus करेंगे जब 45 को minus करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा यह हमारे पास आ जाता है वन आर यहाँ पे आ जाता है तो वन आर थर्टी फाइप मिनट्स हम लोगों का क्या हो गया आंसर तो इस तरह से हम लोगों को बोरो करके यहाँ पे सब्टेट करना है तो हम लोग सॉल्ब करेंगे सेकेंड नमर कोश्चिन यहाँ पे कहता है वाट टाइम इट विल बी ओके यह क्या स्टाइम होगा टू आर्स वीफोर थिरी थर्टी एम तो यहाँ पे वीफोर लिया गया है न तो हम लोग माइनस करेंगी तो अभी हमारे पास जो टाइम है उसको हम नौट कर लेते हैं यहाँ पे हम लोग लिखेंगे आर्स और दूसरे जगह हम लोग लिखेंगे मिनट के लिए अब देखिए यहाँ पे हमारे पास आर्स में कितना हो जाएगा यह 3 hours 30 minutes हमारा होगा तो हम यहाँ पर लिखने वाले हैं 3 और यह हमारा minute में कितना हैगा 30 अब हमको यहाँ पर क्या करना है न बिफोर बताना है अनि सब्टैट करना है कितना तो 2 hours before तो हम लोग यहाँ पर 2 hours minus कर लेते हैं चुकि minute में यहाँ पर time तो है नहीं तो हम लोग यहा रहे हमारा तो 30 मिनट से आने वाला है यहां पर 30 मिनटसी आगिया आंसर यहां पर ओए धी थी आर्स में हम टू आर्स को माइनस कर लिए क्या बच गया वान तो यह हमारा हो गया वन आर्स थर्टी मिनट कितना हो जाएगा so time हमारा यहां पर हो जाएगा so time equal to हमारा हो जाएगा 1 hour तो इसको हम कैसे लिखेंगे 1 लिखेंगे और यह 30 minutes है तो हम यहां पर 30 लगा देंगे और यह am में था तो हमारा am में ही answer रहेगा ओके यह ध्यार रखिए तो 1 30 am हमारा time आ जाता है चलिए अब हम second number B number question को solve करेंगी तो B number में हमारे पास है 4 hours before 7 10 am तो हमारा फिर से हमको यहां पर before दिया गिया है तो हम लोग minus करने वाले हैं तो यह देखिए पहले अब लिखेंगे 7 hours 10 minutes यह हमने note कर लिया हमको minus कितना करना है 4 hours तो हम यहां पर 4 hours minus कर लेंगे यह time में तो minute में तो कुछ भी नहीं 00 होगा तो अभी minus किजिए तो यहां पर तो हमको 10 minutes से मिलने वाला है ओके और इधर हमारा क्या मिलेगा 7 minus 4 that is 3 hours ठीक है 3 hours तो हमारे पास time क्या हो जाएगा तो time हमारा हो जाएगा अभी a.m. में था ना तो हमारा a.m. में रहने वाला है so time is equal to हमारा हो जाता है 3.10 a.m. इस तरह से हमारा यह answer आ गया ठीक है चलिए next हम c number question को solve करते है तो हमारे पास कितना है ना यह है 11.05 p.m. है तो हम यहां पर hours में 11 note कर लिए और minute में हम क्या note कर लिए 5 ओके दूसरा हमारे पास क्या ना यहां पर before फिर से minus है कितना 2 hours before तो हम minus करेंगे यहां पर 2 hours यह हमारा यहां पर 00 minute आएंगे अब हम minus कर ले तो यहां पर हमको फिर से मिलने वाला है 0 आने की 5 minutes हमारा आ गया और hours की बात करें तो 11 minus 2 हमारे पास 9 hours आ जाएगा तो हमारा time क्या हो जाएगा time हमारा हो जाएगा 9 9 और यह हमारा कितना मिनट में 5 ठीक है तो time is equal to हो गया 9 5 यह क्या PM में हमारा हो गया PM हमारा answer आ जाएगा ओके इस तरह से हमारा answer बन जाता है तो यह हमारे पास last question है D number यहाँ पर लिखा है 3 hours before 6 20 PM तो हम यहाँ पर क्या लिखने वाले पहले तो 6 20 हम लिख लिए 6 20 PM इसमें हम minus करने वाले हैं 3 hours तो minute में तो हमारा 00 हो जाएगा यहाँ पर हमारा आ जाएगा कितना 20 minutes आ जाएगा और यह 6 minus 3 किये तो हमारे पास क्या आ जाएगा 3 hours आ जाता है तो अब यह देखिए हमारे पास time क्या आ जाएगा so time equal to हमारा हो जाता है 3 20 3 20 क्या आएगा PM में आएगा चुकि यह PM में है इसलिए हमारा यहाँ पर PM में रहेगा answer ओके तो बहुत है आसाने से हम लोग आपे वाक्सिट 4 के सारे questions को complete कर लिए